नमस्कार, स्वागत है आपका Samachar Express में। मैं आपके साथ नेहा वर्मा। संसद में किसानों को लेकर जो तीन अध्यादेश पारित किए गए हैं, उसके विरोध में कांग्रेस ने अपने स्वर तेज कर दिए हैं। इस संदर्भ में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता वीरेंद्र सिंह राठौर ने एक प्रेस वार्ता का आयोजन किया। उन्होंने बताया कि सरकार ने जो अध्यादेश पारित किए हैं, उससे किसानों की स्थिति और भी दयनीय हो गई है। भाजपा सरकार किसानों की सरकार ना होकर पूंजीपतियों की सरकार हो चुकी है। पूंजीपतियों को लाभ देने के चक्कर में लगातार किसानों पर अत्याचार किए जा रहे हैं। जो अध्यादेश पारित किए गए हैं, उससे किसानों की दशा और भी दयनीय हो जाएगी। जिस हिसाब से आज अनाज को उगाने की लागत है, इन अध्यादेशों के बाद किसान अपने घर में एक भी पैसा नहीं ले जा सकेगा। मसलन उसे पूंजी भर की कमाई भी नहीं होगी। एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि सरकार जो अध्यादेश पारित कर रही है, यदि उसे तुरंत प्रभाव से वापस नहीं लिया गया तो आगामी 21 तारीख को कांग्रेस प्रदर्शन करेगी। अगर इसके बाद भी सरकार नहीं चेती तो कांग्रेस गूंगी बहरी भाजपा सरकार को चेताने के लिए दिल्ली कूच करेगी। वहीं एक अन्य सवाल के जवाब में उन्होंने बताया कि पंजाब में भी कैबिनेट मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने इस अध्यादेश का विरोध करते हुए इस्तीफा दे दिया है। अन्य विधायकों को भी उनका अनुसरण करना चाहिए। मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर पर कटाक्ष करते हुए राठौर ने कहा कि हरियाणा के मुख्यमंत्री हवाई मुख्यमंत्री हैं, उन्हें किसानों की हकीकत का पता नहीं है, क्योंकि कभी उन्होंने खेती बाड़ी का काम ना तो देखा है, ना ही समझा है और ना ही उन्हें इस बारे में कोई ज्ञान है। डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला पर भी कटाक्ष करते हुए उन्होंने कहा कि वह किसान पुत्र अवश्य हैं, लेकिन उन्हें राजनीति विरासत में मिली है। वह किसानों के मसीहा चौधरी देवीलाल के पड़पोते हैं, लेकिन मौजूदा समय में उनकी आंखों पर राजनीति की पट्टी बंधी है। चौधरी देवीलाल ने ताउम्र किसानों के हितों की रक्षा की है, लेकिन उप मुख्यमंत्री उनके नाम की आड़ में लगातार राजनीति कर रहे हैं। उन्हें भी नैतिकता के आधार पर इस्तीफा दे देना चाहिए। राठौर ने विधायक बलराज कुंडू की जमकर सराहना करते हुए कहा कि यह विधायक जनता का असली हितैषी है, इसीलिए वह उनका आभार व्यक्त करते हैं और जिस जनता ने उन्हें विधायक चुना है उनका भी आभार है।
क्योंकि जनता को ऐसे हितैषी विधायकों की आवश्यकता है जो मुसीबत के समय जनता के साथ खड़े हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा सरकार हर मोर्चे पर फेल रही है। करनाल में शहीद मदन लाल ढींगरा की प्रतिमा को उखाड़े जाने के प्रश्न के जवाब में उन्होंने कहा कि यह शहादत का अपमान है और राष्ट्र का अपमान है। राष्ट्र का अपमान हिंदुस्तान नहीं सहेगा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री ने उन्हें चैलेंज किया था कि इस स्थान पर शहीद मदन लाल ढींगरा की प्रतिमा नहीं लगेगी। उन्होंने रातों रात प्रतिमा को स्थापित कर सरकार को उनके चैलेंज का जवाब दिया है। उन्होंने बताया कि भाजपा और आरएसएस की पाठशाला में शहादत का पाठ नहीं पढ़ाया जाता, क्योंकि उन्हें शहीदों का सम्मान करना नहीं आता। जिस घर का कोई सदस्य शहीद होता है तो उस परिवार को पता होता है कि शहादत क्या है और उसको क्या सम्मान मिलना चाहिए। ऐसे कई उदाहरण हैं जब शहीदों को सम्मान नहीं मिला, क्योंकि भाजपा सरकार निकम्मी सरकार है। जनता को चाहिए कि वह इसे उखाड़ फेंके और जनता को ऐसे कड़े कदम लेने चाहिए कि अपने अपने क्षेत्र में विधायकों का आना बंद कर देना चाहिए, तब शायद यह गूंगी बहरी सरकार जाग सके। उन्होंने यह भी कहा कि जब भी कांग्रेस की सरकार आएगी तुरंत प्रभाव से सारे अध्यादेश वापस ले लिए जाएंगे।
दोस्तों, मैं हूं तरुण मदान और इस समय आप देख रहे हैं Samachar Express. मैं आपको इस समय बता दूं, मैं इस समय हूं सेक्टर तेरह में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता श्री वीरेंद्र सिंह राठौर। हम इनको अगर मल्टी टैलेंटेड भी कहें तो भी कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि ये वरिष्ठ समाज सेवी, बिहार कांग्रेस के प्रभारी और हरियाणा की राजनीति में कई महत्वपूर्ण पदों पर अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभा चुके हैं। मैं इनसे बात करने का आज प्रयास करूंगा। सर, ये जो किसानों के लिए तीन अध्यादेश सरकार द्वारा कल पारित किए गए हैं, इनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे और ये क्या-क्या अध्यादेश है और इससे किसानों की जो स्थिति है उन पर क्या प्रभाव पड़ेगा?
देखिए, दो चीज़ समझने की है। ये अध्यादेश किसान के भविष्य को पूर्ण रूप से बर्बाद कर देंगे। क्यों बर्बाद कर देंगे, ये जानना बहुत ज़रूरी है। इन तीनों पहले जो भी खरीद या जो भी फसल बेचनी होती थी, किसान मंडी के अंदर बेचता था, प्राइवेट खरीदार नहीं खरीद सकता था। इस अध्यादेश के माध्यम से मंडियों के बाहर प्राइवेट लोगों को भी फसल खरीद करने की इजाज़त दे दी गई है, उसमें कोई नुकसान नहीं है। पर मंडियों के अंदर मार्केट फीस लगती थी, प्राइवेट खरीदारों को मार्केट फीस की छूट दे दी गई है, उसमें भी कोई खराबी नहीं है। परंतु मंडियों के अंदर समर्थन मूल्य के हिसाब से फसल को खरीदा जाता था।
इस अध्यादेश के अंदर समर्थन मूल्य के बारे में प्राइवेट खरीद के अंदर चर्चा भी नहीं की गई है। ना ही प्राइवेट खरीदारों को बाध्य किया गया है कि आपको समर्थन मूल्य के हिसाब से ही फसल की खरीद करनी होगी। ये दर्शाता है कि ये सरकार की नीयत ये है कि किसान औने पौने दामों पर पूंजीपतियों को अपनी फसल बेचने के लिए मजबूर हो जाए और वो पूंजीपति सर किसान से सस्ती फसल खरीद करके बड़े मुनाफे, मुनाफा कमाने का काम करें। मंडी सिस्टम के ऊपर इसीलिए सरकार ने अटैक किया और आड़तियों को बर्बाद करने का काम किया ताकि मंडियां बर्बाद होंगी तो किसान बाध्य होगा वो प्राइवेट पूंजीपतियों को ही अपनी फसल बेच पाए। आज मंडियों को बर्बाद करने का काम 80 से 90 प्रतिशत पूरा हो चुका है। आज समर्थन मूल्य से बहुत कम में मंडियों के अंदर भी फसलें बिक रही हैं। इस अध्यादेश का सीधा छोटा सा ट्रेलर आज हरियाणा की मंडियों में देखने को मिल रहा है। अभी धान की फसल मंडी में आई है। 1509 जीरी धान जो अधिकतर हमारे इलाके में लगती है वो आज 1700-1800 रुपये प्रति क्विंटल बिकने का काम हो रहा है। 1700-1800 रुपये में 1509 जीरी अगर बिकेगी तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ एक रुपया भी किसान अपने घर में नहीं लेके जा सकता, परंतु घर से उसको अपना खर्चा भरने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। धान पीआर जो मोटी धान है जिसकी सरकारी खरीद होती है, उस सरकारी खरीद को इन्होंने 25 सितंबर से शुरू करने का अभी प्रयास करेंगे, इस प्रकार का बयान आया है। 25 सितंबर तक तो अधिकतर फसल जो है धान पीआर की मंडी में आ चुकी होगी। आज धान पीआर तेरह सौ रुपये, बारह सौ, तेरह सौ रुपये प्रति क्विंटल बिक रही है, जबकि समर्थन मूल्य अठारह सौ चालीस रुपये है। तो 600 से 700 रुपये प्रति क्विंटल कम समर्थन मूल्य से फसल बिकने का काम हो रहा है। और प्रदेश के मुख्यमंत्री ये कह रहे हैं कि मंडियों के अंदर समर्थन मूल्य के हिसाब से फसलें बिकने का काम होता है। तो मेरा ये कहना है कि जहां एक और ये अध्यादेश बिल्कुल किसान को बर्बाद करेगा, दूसरा एक प्रमुख समस्या हरियाणा में है कि मुख्यमंत्री का तजुर्बेकार ना होना, मुख्यमंत्री का खेत खलिहान, ट्रैक्टर, बीज, धान, गेहूं की फसलों के बारे में जानकारी ना होना, ये एक बड़ी विकट समस्या हमारे प्रदेश के अंदर खड़ी हो गई है और जिसकी वजह से इस प्रकार के कानून बनते जा रहे हैं। वो किसान को एक्सपेरिमेंटल मोड पे लेकर के जा रहे हैं, वो एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं किसान के जीवन के साथ और किसान का जीवन बर्बाद होता जा रहा है।
सर, आपका कहना है कि मुख्यमंत्री को खेत खलिहान ट्रैक्टर ट्राली के बारे में कुछ नहीं पता, ना उन्हें खेती के बारे में कुछ पता है, लेकिन जो हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला जी हैं वो तो एक किसान पुत्र हैं। उनके जो दादाजी, जो उनके पर, परदादा चौधरी देवीलाल जी, उनको किसानों का मसीहा माना जाता है। आपने अभी बताया कि अगर वो होते तो शायद किसानों के हितों के साथ कुठाराघात ना होता। तो क्या मुख्यमंत्री या डिप्टी सीएम को ऐसा कुछ नहीं सोचना चाहिए था किसानों के हितों के बारे में?
देखिए, दुष्यंत चौटाला अपने आप को किसानों का नेता तो बोलता है, पर उसको राजनीति विरासत में मिली है। चौधरी देवीलाल का संघर्ष जो है इस प्रदेश के लोगों के लिए, इस प्रदेश की जनता के लिए, वो संघर्ष तो कभी दुष्यंत चौटाला ने किया नहीं। सीधा वो मेंबर पार्लियामेंट बना दिए गए, जैसे ही स्कूल से पढ़ करके आए सीधा मेंबर पार्लियामेंट बन गए, कभी कोई संघर्ष करने का काम नहीं किया। तो इसलिए जो है वो कीमत नहीं समझ रहे। चौधरी देवीलाल अगर आज जिंदा होते तो दुष्यंत चौटाला को बाध्य कर देते वो अपनी कुर्सी को छोड़ने के लिए। परंतु अफसोस है, सत्ता का लालच है। दुष्यंत सत्ता के सत्ता के अंदर इस समय चूर चूर है। वो ये नहीं जान रहा कि जिन लोगों ने मेहनत से उसको जिताने का काम किया, आज डिप्टी सीएम बनाने का काम किया, उनके ऊपर ही सरकार किस प्रकार से बर्बरता कर रही है। और मैं देख रहा था किसान लाठीचार्ज जब हुआ तो एक 80 वर्षीय किसान दुष्यंत की फ़ोटो लेकर के साथ चल रहा है, उनकी पार्टी का मेंबर है, और उसको किस प्रकार से लाठियों के द्वारा पीटा गया। मैं तो धन्यवाद करता हूँ बलराज कुंडू का कि वो निर्दलीय विधायक हैं और सरकार को जरूरत है। बलराज कुंडू भी तो समर्थन कर सकता था, उसको भी तो सत्ता की आवश्यकता थी, हो सकती थी, पर बलराज कुंडू ने तो आज तक इस सरकार का समर्थन नहीं किया और आज किसानों के हक में लड़ाई लड़ रहा है। तो ये
राज कुंडू ने जो घायल किसानों में उनकी आर्थिक मदद भी की है, उनके घर घर जाकर भी की है, उनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
तो मैं इसीलिए कह रहा हूँ, मैं तो धन्यवाद करता हूँ बलराज कुंडू का कि वो कम से कम इस संकट की घड़ी में एक निर्दलीय विधायक होने के नाते के बावजूद वो आज किसानों के साथ खड़ा है। बीजेपी के विधायकों को तो मैं मान सकता हूँ कि वो डिफेक्शन लॉ से बंधे हुए हैं, वो सरकार के विप के अगेंस्ट बात नहीं कर सकते, पर बलराज कुंडू तो निर्दलीय है, वो तो आराम से सत्ता का सुख भोग सकता था।
सर, पिछले काफ़ी समय से भाजपा सरकार और किसानों के बीच में जो टकराव की स्थिति लगातार पैदा होती जा रही है, किसान कहते हैं कि भाजपा हमारे हित में नहीं है, भाजपा कहती है कि हम किसानों के हित में हैं, और जबकि जो कांग्रेस है वो राजनीतिकरण कर रही है, इन सारों का किसानों को बरगला रही है, किसानों में अफवाहें पैदा कर रही है। क्या इसके बारे में कितना कुछ सत्य है और कितना कुछ तथ्य है?
कैसे अफवाहें पैदा हो रही हैं? एक अध्यादेश आया है, वो रिकॉर्ड पे है। अध्यादेश समर्थन मूल्य के ऊपर साइलेंट है, वो रिकॉर्ड की बात है, वो तो सारी दुनिया ने पढ़ा है। तो कांग्रेस क्या राजनीति कर रही है? कांग्रेस का काम है पॉलिटिक्स करना। हम पॉलिटिकल पार्टी हैं, रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिकल पार्टी हैं, और डेमोक्रेसी के अंदर पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन बहुत ज़रूरी है। मैं तो हरियाणा के किसानों को कहता हूँ कि उन्हें भी राजनीति के अंदर भागीदारी करनी चाहिए। चौधरी देवीलाल ने कहा था कि किसानों को जब तक पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन नहीं होगी, जब तक आप अपने हकों की लड़ाई नहीं लड़ सकते। ये दिक्कत इसलिए आ रही है इस देश में और प्रदेश में कि किसान पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन नहीं कर रहा। तो मैं तो प्रदेश के किसानों को भी आह्वान करता हूँ कि उन्हें राजनीति के अंदर, पॉलिटिक्स के अंदर बढ़ चढ़ करके भाग लेना चाहिए, पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन करनी चाहिए। डेमोक्रेसी के अंदर वो बाहर से बैठ करके आप हकों की लड़ाई नहीं लड़ सकते, आपको उस प्रोसेस का हिस्सा बनना पड़ेगा।
तो किसान को पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन करनी बहुत ज़रूरी है और ये जो मौजूदा परिस्थितियाँ हैं, मैं दोबारा आह्वान करता हूँ निर्दलीय विधायकों से, जिन्होंने जिनकी बैसाखी के ऊपर ये सरकार खड़ी है और जजपा के विधायकों से, कि उनको इस बैसाखी को तोड़ देना चाहिए, इस सरकार को उखाड़ फेंकना चाहिए, देश के हित में और प्रदेश के हित में और अपने किसानों को बचाने के लिए, उनके जीवन को बचाने के लिए, अगली पीढ़ी को बचाने के लिए इस सरकार का हरियाणा से उखड़ना बहुत आवश्यक है। इस मुख्यमंत्री जी से भी हरियाणा का को निजात दिलाना बहुत आवश्यक है।
सर, जिस तरह से पंजाब की कैबिनेट मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने एक मैसेज कन्वे किया है इस्तीफा देकर कैबिनेट से, सर क्या उनसे बाकी विधायकों को सबक लेना चाहिए?
निश्चित रूप से हरसिमरत कौर बादल ने इस्तीफा दिया है और मुझे लगता है कि अगर वो ऐसा ना करती तो हर पंजाब का किसान जो है आने वाले समय में बड़ा कदम उठाता। उन्होंने समझदारी का परिचय दिया और और मैं समझता हूँ कि ऐसे वक्त में वो किसानों के साथ खड़ी हुई तो उनसे दुष्यंत को अनुसरण करना चाहिए।
सर, अगर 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 सरकार अपने ये अध्यादेश वापस नहीं लेती और किसानों के साथ फिर कुठाराघात होता है, किसानों के हितों पर कुठाराघात होता है, तो इसके लिए आगे कांग्रेस सरकार की क्या रणनीति रहेगी?
देखिए, कांग्रेस की बड़ी नीति स्पष्ट है, हमारी सरकार बनेगी हरियाणा के अंदर, हम इस अध्यादेश को विधानसभा के अंदर समाप्त करने का काम करेंगे।
सर, एक मेरा आखिरी सवाल, पिछले दिनों सरकार द्वारा शहीद मदन लाल ढींगरा जी की प्रतिमा को रातों रात उखाड़ दिया गया, उसे उखाड़ कर नए बस स्टैंड पर स्थापित कर दिया, जबकि इसके बदले में आपका कहना यह था, आपने विरोध भी किया, आपने प्रदर्शन भी किया, आपने लोगों को इकट्ठा भी किया, कई सामाजिक संस्थाएं आपके साथ एकत्रित भी हुई, लेकिन आपने लोगों से आह्वान भी किया, क्योंकि आप एक शहीद परिवार से संबंध रखते हैं और आपका ये नारा था कि शहीद का सम्मान नहीं सहेगा हिंदुस्तान। आपने रातों रात जो है शहीद मदन लाल ढींगरा जी की प्रतिमा को लगाने का काम भी किया, उसका श्रेय आप किसको देना चाहते हैं?
देखिए, करनाल की जनता को श्रेय है और संयुक्त समिति के सभी साथियों का धन्यवाद है और उन्होंने संयुक्त रूप से इस लड़ाई को लड़ा और <clears throat> मुझे लगता था कि ये राष्ट्रीय अपमान है, मैंने इसलिए अपने इस इस और अपने कदम बढ़ाए थे और निश्चित रूप से राष्ट्रीय अपमान हुआ था मदन लाल ढींगरा जी का। और मुख्यमंत्री जी ने पार्क में आकर के ये ऐलान कर दिया था कि मूर्तियाँ स्थापित नहीं होगी और हम कह चुके थे कि हम मूर्तियाँ ही लगाएंगे, तो जब हम बोल चुके थे कि मूर्तियाँ लगेगी तो उसका लगना निश्चित था।
तो सर, आखिरकार इस मूर्ति को हटाने के पीछे सरकार की मंशा क्या रही होगी? मैं सरकार एक दूसरी मूर्ति भी लगा सकती थी।
देखिए, मंशा बड़ी साफ है। आरएसएस और भाजपा, इनके स्कूल के अंदर शहीदों का सम्मान, फ्रीडम फाइटर्स का सम्मान कैसे हो, इसका पाठ नहीं पढ़ाया जाता। उसका कारण है कि स्वतंत्रता आंदोलन के अंदर आरएसएस और भाजपा के लोगों ने कभी हिस्सेदारी नहीं की। इन्हें पता ही नहीं है कि शहीद की शहादत का मतलब क्या है। तो जिनके बेसिक नेचर के अंदर और जिनकी पाठशाला के अंदर इस प्रकार के चैप्टर नहीं पढ़ाए जाते, वो शहीद का सम्मान कैसे कर सकते हैं? उन्होंने तो सिर्फ इसको एक पत्थर की पत्थर समझ लिया कि उस पत्थर को यहाँ से उठा करके वहाँ रखना है। हमारी नज़र में वो एक राष्ट्रीय अपमान था। तो ये सोच का फ़र्क है। और अब मुख्यमंत्री जी की सोच पे मैं क्या कितनी बार टिप्पणी करूँ, मुझे तो मेरी समझ से बाहर है। अब ये करनाल का दुर्भाग्य है।
ये थे हमारे साथ कांग्रेस के वरिष्ठ नेता वीरेंद्र सिंह राठौर जी, जिन्होंने हमारे साथ विस्तार से जानकारी हमारे साथ विस्तार से जानकारी विस्तृत की है, जानकारी हमें हासिल करवाई है और विचार, अपने विचार साझा की हैं। जिस तरह से इन्होंने बताया कि किसानों के हितों के विरुद्ध में जो अध्यादेश जारी किए उन्हें किसी भी कीमत पर लागू नहीं किया जाएगा। कल को कांग्रेस की सरकार आती है तो ये सारे अध्यादेश हटा दिए जाएंगे। इसके अलावा जो शहीद मदन लाल ढींगरा जी की प्रतिमा को सरकार द्वारा हटाया गया था, उसके बाद इनके द्वारा इनको उसको लगाया गया। इनका ये कहना था कि सरकार का कहना था कि हम नहीं लगने देंगे और इनका ये कहना था कि हम लगा कर रहेंगे। इन्होंने अपना वायदा पूरा किया। मैं एक बार फिर से वीरेंद्र सिंह राठौर जी का धन्यवाद करूंगा। राठौर जी, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you, thank you so much.
Samachar Express के लिए धन्यवाद।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।